यामाहा, R1, हॉंडा, CBR 1000RR और कावासा की निंजा ZX-10R जैसी सूपर बाइक्स के टॉप स्पीड रन में आपने नोटिस किया होगा कि स्पिडोमिटर 299 किलोमिटर्स पर आर तक पहुंचकर प्रीज हो जाता है पर इसका मतलब ये नहीं कि इन सूपर बाइक्स के एंजन में 299 किलोमिटर्स पर आर से उपर जाने की कैपासिटी नहीं है असल में इसके पीछे है 1990 में मोटसाइकल मैनफेक्टिरस के बीच हुई स्पीड वार और उसके बाद हुआ एक इनफॉर्मल एग्रिमंट यानि की जेंटलमेंस एग्रिमंट ऑफ मोटसाइकल मैनफेक्टिरस और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 1980s के बाद सूपर स्पोर्ट बाइक्स की शुरुआत इनकी development, इनकी speed और इस speed से जुड़े खत्रों के बारे में जिसकी वज़े से कई कंट्रीज में सुजुकी हायाबूसा को बैन कर दिया गया था पास में हुए ये events और gentlemen's agreement किस तरह आज के modern super sport bikes की speed को regulate करते हैं और आज कौन-कौन सी bikes हैं जो इस agreement को follow नहीं करती हैं ये भी हम जानेंगे So let's begin 1980s के end तक motorcycle engines काफी जादा develop हो चुके थे Suzuki GSX-R 1100 Honda CVR 1000F और Yamaha FZR 1000X-Up जैसी sport bikes लगबग 150 bhp की maximum power के साथ more than 250 km per hour की top speed टच कर रही थी ऐसे में extreme level पर जाते हैं वे कावा साकी ने 1990 में double ZR 1100 को launch किया जिसे Ninja ZX-11 भी कहा जाता है 1052cc inline 4-cylinder engine के साथ ये बाइक 145 hp की maximum power produce करती थी और इसकी top speed थी 283 km per hour अपनी super fast performance की वज़े से ये बाइक अमेरिका और European countries में काफी popular हुई और इसकी वज़े से लोगों में powerful high speed bikes के लिए fascination और भी बढ़ गई motorcycle world में अपनी supremacy प्रूव करने के लिए 1996 में Honda ने CBR 1100 Blackbird को launch किया Lockheed SR 71 Blackbird जेट के नाम वाली ये super bike अपने 1137 cc inline four cylinder engine की help से 287 km per hour की top speed अचीव कर सकती थी जो उस समय पूरी दुनिया में सबसे जादा थी 164 bhp की maximum power और 287 km per hour की top speed के साथ Honda CBR 1100 Blackbird कावासा की ZX-11 को बीट करके world's fastest super bike बन गई Safety के point of view से किसी भी land vehicle में 80 km per hour से जादा की speed dangerous होती है specially motorcycles में high speed में crash होने के chances काफी जादा होते है 90s में bikes per rider की safety के लिए कुछ खास features नहीं होते थे जिसकी वज़े से इन high speed bikes से होने वाले crashes बढ़ने लगे Public roads के साथ ही race track पर भी कई fatal crashes की वज़े से Different government authorities के बीच speed और road safety को लेकर serious discussions होने लगे AC बीच 1999 में Suzuki ने GSX 1300R Hayabusa के साथ पूरे वर्ल्ड में तहल का मचा दिया Blackbirds का शिकार करने वाले दुनिया के fastest bird Peregrine Falcon के नाम वाले इस super bike में 1299cc का in-line four cylinder 16 valve DOHC liquid cool engine था जो 173bhp की maximum power और 126Nm टॉर्क प्रीउस करता था Massive power और super aerodynamic design की वज़े से Suzuki Hayabusa 312 km पर आकी top speed अचीव करती थी जो दुनिया में अब तक बनी किसी भी bike से बहुत ज़्यादा थी इस extraordinary technical achievement की वज़े से पूरे आटो वर्ल्ड में Suzuki Hayabusa का खूब नाम हुआ और पूरी दुनिया में ये bike motorcycle fans की dream bike बन गई लेकिन public roads पर इतनी high speed से जुड़े concerns की वज़े से European government ने Hayabusa को ban कर दिया Suzuki और दूसरी Japanese companies के लिए Europe एक बड़ा market था पर road safety के लिए वहां की government सभी high speed bikes पर ban लगाने की तयारी में थी fastest super bike in the world का title हर company के लिए advantageous था पर इस speed war से उन्हें fame के साथ साथ high sales का benefit मिलना बंद होने वाला था क्यूंकि future में Europe की तरह America और दूसरी countries भी fast bikes को ban करने की तयारी में थी ऐसे में सभी European और Japanese manufacturers ने एक साथ मिलकर ये decide किया कि कोई भी company अपनी bikes की speed 300 km पर आर से जादा नहीं रखेगी ताकि top speed को लेकर इन में comparison ना हो इस agreement के according सभी manufacturers अपनी bike में electronic speed limiter लगाने लगे जो इन bikes की top speed को 299 km पर आर से 303 km पर आर तक limited रखता है वर्ल्ड की top motorcycle manufacturing companies के बीच हुए इस gentleman's agreement की वज़े से finally speed war रुख गई 2001 से Suzuki ने भी इस gentleman's agreement को follow करते हुए Hayabusa की top speed को electronically limit करके 299 km पर आर कर दिया जिसके बाद Europe ने Hayabusa पर लगाए band को भी remove कर लिया इसके बाद Kawasa की ZX-12 और Honda CVR 1000 फार ब्लेड यसी कई सूपर बाइक्स लाँच हुई जो पिछली बाइक्स के comparison में जादा powerful और technically advanced थी पर इन सभी की top speed 300 km पर आर तक ही limited थी लेकिन 2007 में MV Agusta ने अपनी नई F4R के साथ gentleman's agreement का violation किया 998cc four cylinder engine के साथ ये बाइक 183 BHP की maximum power produce करती थी और 192 kg lightweight body की वज़े से इसकी top speed 310 km पर आर थी इसके बाद BMW ने 2009 में S1000RR के साथ gentleman's agreement का violation किया 999cc inline four cylinder engine के साथ इस बाइक की top speed 303 km पर आर थी जो gentleman's agreement में set की गई limit के आसपास थी लेकिन BMW ने से electronically limit नहीं किया था इसके बाद 2012 में Ducati ने भी penny ale R के साथ gentleman's agreement का violation किया 1198cc L twin engine के साथ 195 bhp की maximum power produce करने वाली ये बाइक 325 km पर आर की top speed तक जाती थी जो gentleman's agreement की limit से काफी जादा थी Ducati, BMW और MB Augusta ये सभी European companies हैं और शायब इसलिए इन्होंने motorcycle companies के बीच वे gentleman's agreement को follow ना करते हुए अपनी bikes की top speed 300 km पर आर से जादा रखी ऐसे में Honda, Yamaha और Suzuki जैसी Japanese companies की तरफ से एक strong reply आना obvious था पर ऐसा हुआ नहीं Honda, Suzuki और Yamaha ने पूरी honesty के साथ gentleman's agreement को जारी रखा कावासाकी ने European companies को एक जबरदस्त शौक देते हुए Ninja H2R को launch किया 998cc in-line 4-slender supercharged engine के साथ ये bike more than 245 miles per hour यानि की almost 400 km per hour की top speed अचीव कर सकती थी Turkey के आस्मान गाजी ब्रिच पर कावासाकी ने Red Bull के साथ मिलकर Ninja H2R का speed test भी किया जिसमें इस bike ने 400 km per hour की top speed अचीव करके पूरे motor world को शौक कर दिया Ninja H2R की 400 km per hour की top speed के साथ कावासाकी ने Gentleman's Agreement वोलेट करने वाली European companies को ऐसा सबक सिखाया है जिसे वो आज तक भूल नहीं पाये है 400 km per hour की top speed अचीव करने वाली hyperbike बना कर भी कावासाकी ने Gentleman's Agreement का वोलेशन नहीं किया क्योंकि Ninja H2R street bike नहीं है ये सिर्फ private roads या racing track पर चलाने के लिए बनाई गई है इसके road legal version Ninja H2 में speed limiter लगा कर कावासाकी ने Gentleman's Agreement जारी रखा है आज के टाइम में Ninja H2 दुनिया की fastest accelerating street legal super bike है कई riders इसमें लगे speed limiter को remove करके 300 km per hour से जादा की speed अचीव करते हैं लेकिन roads पर सभी की safety के लिए super bikes की top speed को limit रखना बहुत जरूरी है क्योंकि इतनी high speed में एक छोटी सी गल्पी भी काफी खतरनाक हो सकती है European और Japanese companies के speed war की ये वीडियो आपको कैसी लगी comment box में जरूर शेयर करें bikes और cars से जुड़ी और भी amazing वीडियो के लिए subscribe करें Ride safe to ride again See you in the next one